बच्चों मार्क्स तभी आएंगे एक्जाम में अगर आप स्मार्ट स्ट्राटजी अपना रहे हैं मतलब कहने का कि अगर आप NCRT पढ़ेंगे तो ही मार्क्स बढ़ेगा नॉलेज हो जाएगा, कन्फिडेंस हो जाएगा नंबर उन्ही बच्चों क्या आते हैं, जो स्मार्ट हैं, जो जानते हैं कि हमें NCRT को खंगाल के पढ़ना होगा अब आओ, इस वीडियो में मैं NCRT के टोटल, जितने भी और्गिनिक के रिएजेंट्स दिएगा NCRT में इस से बाहर सवाल आएगा ही नी रिएजेंट्स पे अगर आ रहा है तो और इस वीडियो से भी दो से तीन नंबर, दो से तीन क्वेश्चन यानि कि 10 से 12 नंबर आपके बढ़ सकते हैं आईए, 10 का मतलब 8 से 12 नंबर, चलिए अब NCRT के 70 के 70 रिएजेंट्स अभी हम पढ़ेंगे मेरे साथ एक हर छोटी बड़ी बात को कवर करेंगे और स्मार्ट वर्क करेंगे, कम टाइम में ज़्यादा आउट्फुट वाला काम करेंगे गधा मजदूरी करने में मैं विश्वास कम रखता हूँ आईए बच्चों आपको सेम सिखाता हूँ NCRT का पहला रिएजेंट आपके स्क्रीन पे गया कि अगर मालीजिए मुझे दिया गया है अलकोहलिक के वेच तो क्या होगा अलकोहलिक के वेच तो अलकोहलिक के वेच बच्चों हमीशा अलकाइल हैलाइड से अलकीन बनाता है ध्यान दीजे क्या बोला मैंने कि सर अगर आपके पास अलकाइल हैलाइड दिया है Rx तो अलकोहलिक के वेच अलकीन में कनवर्ट कर देगा तो अलकाइल हैलाइड से अलकीन माइनस HX करना पड़ेगा H और X को हटाना पड़ेगा देखो ऐलकीन मेंसे HX को हटा दी हमने और कहां से H था हटता है ध्यान दीजिए जहां जिस कारबन से हैलोजन लगए उसको हम आल्फा कारबन कहते है उसके बगल वाले को बीटा कारबन कहते है तो बीटा का हाइड्रोजन और अलफा का हैलोजन यहां दोनों से बेटा क्या हड़ जाता है HX रिमूव हो जाता है और जब भी ऐलकोहलिक कोईच दिखे तो क्या बोलोगे सर ऐलकोहलिक कोईच का मतलब HX का रिमूवल होना मतलब अलकीन बनेगा मतलब अलफा और बीटा से इलिमिनेशन हुआ अलफा से हैलोजन बीटा से हाइड्रोजन HX का इलिमिनेशन हो गया है अलकीन का फर्मिशन हो गया है मेरे प्यारे बच्चों समझ में आई क्या देखोगे ये एक elimination reaction है बेटा इसको हम beta elimination भी बोलते हैं एक और चीज़ सर इसको हम alpha beta elimination भी बोलते हैं तो examiner किसी भी तरह से कर सकता है ध्यान दीजे अलकोहलिक के ओएच अलकाइल हलाइट से अलकीन बनेगा पूरा दिमाग में fit हुआ अलकोहलिक के ओएच एचेक्स को हटाएगा alpha beta से next move कर जाते हैं ध्यान दीजे elimination इसलिए heat की भी चर्चा हो रही है जब जब अलकोहलिक के ओएच होगा heat भी होगा अलकाइल हलाइट से alcohol होग है अगर मालीजे यहां पर फ्लूरी लगा दे तो एच एफ नहीं हटता है हटेंगा क्या एच सी एल एच बिया रचाए क्योंकि जो कार्बन और फ्लूरीन का बॉंड है वह strong बॉंड है बहुत से नहीं होगा इससे भी strong बेस लेना पड़ेगा ठीक है और high temperature very high temperature लेना मतलब समझीं बात को एलचोलिक का मतलब है कुछ नहीं कुछत होगा बिटाल कौहल पीने के बांद कि डिनीया इल्यमिनेट होती है वwhen Algun कम इसमान shaped रहे है एलकॉन मतलब बिट्टे क्या है पानी outgoing का मतलब क्या है पानी और पानी क्या है OH- तो क्या होता है आपके पास अगर alkohol है और alcoholic जगह equal score लेश ले लिया यह alcoholic के जगह an olhos ले लिया है तो तो मेरे प्यारे दोस्तो एकष टा के ओ लक जाएगा अलकाइल हेलाइट से अलकोहल बन जाएगा इसको हम सबस्टिटूशन रियक्शन कहते हैं बहुत बढ़िया ध्यान देजे न्यूकलियोफिलिक सबस्टिटूशन है मतलब यहां से ओच माइनस आके हटा है लगा है तो ओच माइनस आया और और ओच में कनवर्ट हो गया बोलो क्लियर क्या कोई दिक्कत नहीं है क्या यहां से आगे वड़ते हैं तो सर एलकाइल हैलाइट से अलकोहल बनके तयार हो गया एक सबस्टिटूशन ध्यान दिजिएग पड़ेंगे बट एंसे आटी में के वल यह दोनों तो SN1 बेटा ठीडिगरी को फॉलू करता है इसको और SN1 जो है वह वन डिगरी में प्रेफरेबल है यह हाइर डिगरी में यह लोवर डिगरी में बेटा SN1 पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में होता है ऐसा सॉल्वेंट जिसमे एच प्लस रिलीज हो पाए और इसमें पोलर एप्रोटिक होता है पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट में SN2 होता है चलिए नेक्स्ट अगर अलकोहलिक के वेच बता दिया एकवस के वेच बता दिया अगर कंसंट्रेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरे डिन वह के वच वैसे यहां पर बाद अलफा यह तो वैसे जहां पर अलफा एच नहीं है वहां पर आप सब्सक्राइब तो चैनी जारू रियक्षन होता है कौँ के लेकिन अबहु आगे कराऊंगा लेकिन अगर वैसे अलडिहाइट की टोन जहां पे अलफा एच हैं पहले से और फिर आपने क्या दे दिया है डाइल्यूट एडियूट एडिवेच या कि अगर आपके पास वैसे अलडिहाइट की है देखो CH3CWH देखों आपके पास acetone बना देते हैं CH3CWCH3 तो यहां पर आपके पास alpha-H है यहां भी alpha-H है तो अगर मैं यहां पर alpha-H में डाइल्यूट देता हूं इने वच के वच तो एल्डॉल होगा आगे पढ़ाऊंगा और अगर इसमें अलफा-H नहीं है और concentrated देता हूं तो आपके पास कहनी जार हो जाएगा आगे पढ़ाऊंगा प्रोड़क कैसे लिखना है और नॉर्मल कंडिशन्स में एक्वस एक्वस के वच क्या करता है सर एक्स हटा के ओच लगा देगा आर सील में एक्वस के वच डाला है एक्स हटा के उस लग गया है नूक्लिओफाइल सब्स्ट्योट हो जाएगा ओच मामें सब्स्ट्ट्यूट हो जाएगा दूसरा आजाओ बीर्स रिएजन्ट क्या होता है तो पच्छे आजके बाद अगर आपसे कोई बेर्स रिएजन्ट पूछे तो बोलना है आपको कोल्ड डाइल्य के मिल वर और वो भी बेटा एलकलाइन यानि की बेसिक एलकलाइन जानिकी पिसिक generation क्या बना देता है क्या बना देता है भी ऑल बना देता है यहां गए से मेरे प्यारे बच्छों यहां देखोंगे हैं हमने क्या डाला तो तो सर 0s different sun踩시는 on यहांपे यहां प ethics аб्द्धेट लिए सरियेजेंट को वाand इस्तिमाल करते तब ही तो डैयौल बनेगा अगर डबल बॉन नहीं है तो बेर्स रियजट किया करता है डबल बॉन तोड के ओछ लगा देता है ध्यान देजिएे बेर्स रिएजेंट जो है वो सेन एडिशन दोनों सेम साइड से डायॉल बना रहा है सिन एडिशन अगला कुश्चन मूव करते हैं सेम अगर मान लीजी आपके पास बेर्स रीजेंट के जगह NC80 में एक लाइन में घुसाए हुआ इसको अगर आस्मोनियम टेट्रा उकसाइड दिया है OSO4 आस्मियम टेट्रा उकसाइड और वाटर दिया है अगेन ये भी वही काम करता है अलकीन में डबल बॉंड तोड के बच्चे डायॉल बनाता है क्या करेगा अलकीन में बच्चे डबल बॉंड तोड के ये carbon single bond carbon और diol में बना देगा तो this is what, this is osmium tetraoxide plus water है ना, osmium tetraoxide plus water alkenes से बच्चे diol बनाता है फिर भी ध्यान रखें, ये भी scene addition है दोनों OH same side से डालेगा चाहे bear's reagent हो, चाहे भाई osmium tetraoxide plus water हो बनेगा alkenes diol अगले reagent पे move करते हैं नया reagent जो आपके सामने आया है, वो है bromine water bromine water कैसे लिखा होगा तो बेटा BR2 और water लिखा होगा कई बार बच्चे examination में आप ऐसे दिखते हो कि अगर आपके पास bromine और normally water भी लिखा जाता है bromine water, आया ना, चलिए क्या होता है, aniline हो या phenol हो भाई ध्यान दीजिए, आपके पास क्या होगा, या तो aniline हो या तो आपके पास phenol हो इसमें आपने bromine water के दो ही reaction है पूरे NCRT में पढ़ने के लिए आप 1000 जगाए पढ़ लो NCRT में बेटा केवल यही दिया गया है दो ही reaction है bromine water के कौन से? आजाओ, सर ये देखोगे बनना हर जगा सेम है 2,4,6 क्यों ऐसा बनना हर जगा सेम है? क्योंकि सर ये plusm group है ये भी plusm group है सर अगर directly attached item के पास loan pair है तो plusm है plusm है तो हमेशा ortho paira होगा तो बेटा यहाँ पे BR, नीचे BR, left में BR बन जाएगा similar condition में बच्चे क्या फिनॉल है इधर भी BR, नीचे भी BR और left में भी BR 2,4,6 tribromo aniline 2,4,6 tribromo phenol क्या हो रहा है? bromine water add करने के बाद क्या हो रहा है? 2,4,6 tribromo aniline और नीचे वाला 2,4,6 tribromo phenol और ये 2,4,6 tribromo aniline अगेन ये भी saturation को detect करता unsaturation को unsaturation को मतलब? अब क्या हो रहा है? कि सर सारे इस पे इस पे जो है वो बन जा रहा है अच्छा ये unsaturation के बजाए reaction ही नहीं करेगा मतलब अगर ये benzine ring ना हो प्लसम शो ना हो रहा हो तो ये reaction नहीं करता है क्यों? क्योंकि इसका mechanism में ऐसा है अभी mechanism पे नहीं जाएंगे NCRT में भी नहीं दिया वही कह रहा है अनिलीन में अगर आप BR2 वाटर डालोगे तो 246 ट्राइब रोमो अनिलीन अगर फिनॉल में BR2 वाटर डालते हो तो आपके पास 246 ट्राइब रोमो फिनॉल अगला question आपके स्क्रीन पे आएगा बच्चों यहां हो खह रहा है अगर आपके पास यह दिया है CO2, Cl2 plus NH4OH देखो दो होते हैं NH4OH वाले एक होता है AGNO3 plus NH4OH AGNO3 plus NH4OH तो इसको बूला जाता है बच्चे Tollens Reagent इसको क्या बूला जाता है Tollens Reagent AGNO3 plus NH4OH Ammonical Silver Nitrate यह Tollens Reagent को कई बार AGNO3 whole twice प्लस भी दिया गया है Coordination Compound के तरह भी लिखा जाता है Ammonical Silver Nitrate इसका common name है मतलब name है अब आजो सर यह तो Tollens है NH4OH के साथ उसी तरह यह भी CO2, Cl2, Q-Pres-Cloride क्या है यह बच्चे Copper Plus 1 में है Q-Pres-Cloride in Ammonical In Ammonical Ammonium Water आप बोल दो NH4OH Ammonium Hydroxide यह Tollens Regent है यह आगे भी डिसकस करेंगे यह Aldehyde के टेस्ट में काम आएगा भी आगे टेस्ट लेंगे इसका लेकिन पहली बात यह करो Q-Pres-Cloride अगर दिया है NCRT में दिया है सर यह क्या करता है Terminal Alkyne को Detect करता है यह क्या करता है बचे It Detects Terminal Alkyne यह क्या Detect करता है Terminal Alkyne को Detect करता है बोलो clear समझ में आ रही है अच्छा सर टर्मिनल Alkyne में आप डाल दो CO2, CO2 जैसे यह Terminal Alkyne है इसमें आप CO2, CO2 हमने डाल दिया Ammonium Water यानि की Ammonium Hydroxide बन तो क्या होगा Red Color का Copper के साथ Product बनता है आप से कोई नहीं पूछेगा Product बताओ आप से पूछेगा Color of the Product बताओ ठीके ना तो Copper Cupress Cloride का Color Red होगा Cupress Cloride का Color Red होगा जहां भी Copper का Product है बचे Organic में जहां भी Copper का Product है Organic में टेस्ट की बात कर रहा हूँ जहां भी Copper का टेस्ट आ रहा है या तो वो Red है या तो वो Red Brown है जहां भी Copper का टेस्ट है या तो वो Red है या तो वो Brown है यही अगर आप Inorganic में चले जाओ तो वहाँ Blue कलर हो जाता है यह थोड़ा सा Observation है 99% पर ही काम करेगा के एक परसेंट एक्सेप्शन हो सकता है बट आपका काम चल जाएगा 99% से कि सर जब भी क्यूप्रेस क्लोराइड की रियक्शन्स हो या Copper वाली Organic में रियक्शन्स आए तो वह तो वो Red Brown होगा या तो वो Red होगा चलो तो सर टर्मिनल अलकाइन अगर है टर्मिनल अलकाइन कहने के मतलब C-Triple Bond C-H अगर ये वाला कहीं ग्रूप है C-Triple Bond C-H तो ये टर्मिनल होता है अगर यही Non-Terminal This is the Non-Terminal one सर ये Non-Terminal H नहीं हो उसके पास ठीक है तो टर्मिनल अलकाइन का पता लगाने के लिए अगला सवाल आपके स्क्रीन प्याएगा सर, C-R-O-2-C-L-2 ये C-R-O-2-C-L-2 इसको बोलते हम क्रोमाईल क्लोराइड इसको हम क्या बोलते हैं? बच्चे क्रोमाईल क्लोराइड और जब जब क्रोमाईल क्लोराइड का पूरे और्केनिक में एक रीक्षन है अपकी सिल्बस में, क्या है? तो सर, क्रोमाईल क्लोराइड में पूरा रीक्षन तॉलवीन पे बेस्ट है और इस पूरे रीक्षन का नाम दिया गया है E-Tarde reaction C-R-O-2-C-L-2 बच्चे ये इटार्ड रियक्शन है अब इटार्ड रियक्शन में क्या होता है सर आपके पास ये CH3 तो रहेगा ही साथ में CHO भी बना देता है that means बेंजल, बेंजीन का मिथाइल भी है और आपके पास CHO ग्रूप भी है तो ये जो आपके सामने इटार्ड रियक्शन है वही है कि सर, CRO2, CL2, क्रोमाइल, क्लोराइड, इटार्ड रियक्शन एल्डिहाइड ग्रूप, CHO ग्रूप आ जाता है बढ़ी है अगले सवाल पे जब हम मूव करें तो बच्चे, next reagent आता है CRO3 अब CRO3 क्या है, ध्यान दीजेगा क्रोमियम ऑक्साइड CRO3 ये एक mild oxidizing agent है mild oxidizing agent है अब बच्चे, mild oxidizing agent क्या होता है कि सर, ये oxidize करेगा ध्यान दीजे अगर आपके पास 1 degree alcohol रहा तो ये सीधा aldehyde बना देगा 1 degree alcohol को oxidize करके aldehyde में convert कर दिया 2 degree alcohol अगर रहेगा तो बच्चे 2 degree alcohol को oxidize करके ये ketone बना देता है बहुत अच्छा लेकिन अगर मैं 3 degree alcohol लेता हूँ तो इसके reaction ये नहीं करेगा 3 degree alcohol से reaction नहीं करता है अगर यहीए strong oxidizing agent होता तो खट से acid बना देता अगर यहीए strong oxidizing agent होता तो बच्चे क्या simply acid बना देता बट यह mild oxidizing agent है aldehyde तक रुक जाता है वही चीज यहां बोली है अगर एक R है दूसरा H है तो बच्चा aldehyde बना देगा 1 degree alcohol दोनों तरफ से RR लगा है 2 degree वाला ketone बना देगा 3 degree वाला reaction नहीं देगा तो अभी तक की reagents आपके दिमाग में fix हो गए अगले move करते बच्चे smart strategy अपना ये number बढ़ेगा मैं बार बार बोलता हूँ CH CL3 के OH अब ये जो reagent है ना chloroform with base जो chloroform की पूरे organic में बच्चे chloroform की पूरे organic में ध्यान दीजेगा पूरे organic में केवल दो reaction है और जब इस तरह से बच्चों को बताएं जाता है कि सर क्लोरोform की पूरे organic में दो ही reaction है तो उसका दिमाज सिमित हो गया अब उतने ही सोचेगा अब उसके पास number बढ़ने की chances बढ़ गए error होने की chances कम हो गए पढ़ने के तरीके को बदलिए आपका selection होगा next टूर यह chloroform की दो reaction है पहला है राइमर टीमें reaction अभी कराऊंगा और दूसरा है बच्चे कारभाईल अमीन reaction चाहे राइमर टीमें हो चाहे कारभाईल अमीन हो यह ही रिजेंट इस्तमाल होगा chloroform और बेस chloroform की देख कई बार nao h हो सकता है koh हो सकता है इसके अलावा और कुछ नहीं होगा chloroform is always fixed तो देखो आपके पास सबसे पहले राइमर टीमें reaction तो मैंने बोला है राइमर टीमें रीमा और टीमा रीमा टीमा क्या करती है फिनाइल खरीदने जाती है तो भाई राइमर टीमें राइमर टीमें रीमा टीमा बाजार गई है फिनाइल खरीदने और इनको फिनाइल खरीदने गई है तो बेहोस कर दिया क्लोरो फॉर्म से बेहोस ही आ जाती है और बेहोस करके बच्चे इसको बेस में बिठा लिया का मतलब बस्में इठा लिया अपने बस्में कर लिया वर्यंड कर लिया रीमं अठीमा फिनाइल खरीदने गई थी कोई बे centrłość कर दिया और खट से बस्में अपके पास सीच trials to carbon intermediate इसमें बनता है और क्या होगा सर बनना तो वही है सर सीधा-सीधा benzoldehyde बन जाएगा सीधा-सीधा benzoldehyde बन जाएगा और और तो benzoldehyde बन जाता है और तो benzoldehyde आपके पास बन जाएगा ओहच वाले में चलो नेक्स्ट, अगर आप, अगर आप क्या करते हैं, वन डिग्री अमाइन लेते हैं, कारबाइल अमीन रियक्शन क्या होता है, हमेशा वन डिग्री अमीन के साथ रियक्शन देगा, और कहा नहीं वहिए, अगर आप वन डिग्री को CHCL3 बेहोस करोगे, वो भी बेस में, NOH या को वेच में, तो आपके साथ, बड़ी foul smell, RN triple bond C, यहाँ पर आईसो साइनाइड बनता है, और आईसो साइनाइड का बच्चे foul smell होता है, हमने ऐसे याद किया, अगर आप वन डिग्री अमीन, मतलब, अगर आप वन को, एक किसी एक को, किड्नैप करते हो, किड्नैप कैसे इस की, डेथ होगी, अब डेथ होगी, तो बेटा, इस्मेल आएगी बॉणडी से, तो वही है, वन डिग्री को, अगर एक Амин को, अकेला किसी को किड्नैप किया है, वन डिग्री अमीन को, तो बेटा किड्नैप के बाद हो सकता है, मौत हो जाए, ऐसमेल आएगी, foul smell, गंद reaction आप ही के NCRT में दो पार्ट में है बच्चे अगर मैं क्या करता हूँ phenol और इसकी reaction हम करते है chloroform और KOH से या NaOH से तो आपके पास बन जाएगा सर क्या बनता है सबसे पहले यहाँ पे CHCl2 आके लग जाता है क्या लगता है CHCl2 further जब आप इसकी hydrolysis करते हो base के presence में तो ये दोनों के दोनों क्या हो जाएंगे बच्चे OH है और C-HO बन जाएगा benzyl dehyde लेकिन अगर मैं देखो ना 2 chlorine है 2 chlorine हटा के 2 OH यानि के ldehyde बन जाएगा similar condition में बच्चो अगर मैं CCL3 और KOH लेता हूँ तो सर क्या हो जाएगा यही तो phenolua है सर तीन chlorine आ जाएगा सर वहाँ पे तीन chlorine था तो एक हटके लगता है यहाँ पे CCL अगर 4 है तो एक chlorine हटके लगेगा और एक carbon पे 3 OH आएगा that means it is nothing but carboxylic acid तो पेटा राइमा टीमेन reaction राइमा टीमेन reaction दो पार्ट में है अगर 3 chlorine है तो aldehyde बनेगा अगर 4 chlorine है तो salicylic acid क्या अगर राइमा टीमेन में salicyl dehyde बोलते हैं इसको salicyl dehyde बोलते हैं और इसको salicylic acid बोलते हैं और इसको बच्चो salicylic acid बोलते हैं बोलो क्लियर है है क्या वह सालीयसिल्ट है वह युदो है और सालीस्याइलिक एक चलोरीस है एक कलोरीन हटके रमेंगी कारबोकसलीकसीड बन जाएगा निक्स्ट आपके पास जैसे हम आते हैं देखों जब भी सीओ concept कर्बन मोनो ऐक्साइड की तरह दिख़े सी यो-i कार्बन कोच reaction क्या होता है मैं बता देता हूँ गेटर मैन C O C H Gettarman Coach reaction गेटर मेन घ्रेक्षण अगर आपके पास यह फिनॉल और फिनॉल में आपने क्या दिया है कोच Cu plus HCl इनदा प्रिजन्स अफ एल्सील थी लिखाऊँगा कई जगा इन हाइडरस L3 दिहाइड बनके तयार हो जाएगा तो गैटर मैं को अगला रियेजेंट बच्चे अगर मैं आपको बताता हूं तो यह गैटर मैं अल्डी हाइड है अगर फिर से phenol से salicyldehyde बनेगा चाहे getterman aldehyde हो चाहे getterman coach हो co plus hcl plus anhydracylcl3 या alcl3 यहाँ पे hcn plus hcl plus alcl3 बनेगा आपके पास getterman coach स्वरी वह आला getterman coach है getterman aldehyde है बनना आपको salicyldehyde है अगला reagent अगर मैं आपको दिखाऊ हूं तो आज आता है co2 plus oh- जब भी organic में co2 की reaction हो बेटा organic में जब भी co2 की reaction हो co2 वहीं होता है carboxylic acid में जब भी organic में बच्चे co2 की reaction हो यहाँ पे थोड़ा सा इसको मैं hide करूंगा भी यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसको hide करूंगा हाँ ला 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 मेरी उमर के नोजवान चलो निक्स यहाँ देखोगे यह co2 का मतलब क्या हुआ सर जब भी organic में co2 आये carboxylic acid का आना तय है क्या होता है आपके पास हमने डाला है phenol बहुत अच्छा हमने इसमें डाल दिया NaOH फिर डाला है co2 और फिर डाला है एच प्लस तो सर सबसे पहले NaOH क्या करता है इसको phenoxidine बना देता है और co2 माइनस भी बना देगा CWO माइनस इसको satisfy कर रहा है Na plus क्योंकि NaOH लिया है इसको satisfy कर रहा है Na plus यानिके NaOH लिया था अब मैं इसमें क्या करता हूं एच प्लस डाल देता हूं HCL डाल दो water डाल दो alcohol डाल दो तो कहीं से भी एच प्लस लेके बेटा यह salicylic acid बना लेगा जब भी CO2 आए CO2 का मतलब carboxy acid ही होता अगले region पर move करते हैं बेटे अगला region क्या है copper heat अगर किसी भी reaction के सामने copper और हीट दिया हो copper और हीट का मतलब समझते हो कि सर अगें पार्शियल पार्शियल इलका ऑक्सिडेशन आईए copper और हीट रहे इसमें कंडिशन है मात्र इसमें कंडिशन है जैसे CRO3 में क्या था वन डिग्री वाला यल्डीहाइड बनाएगा two डिग्री वाला टीटों बनाएगा तो ये यल्डीहाइड में convert हो जाएगा वह तो Cq3 में भी हो रहा था है तो टीटोंपर हो जाएगा YEET ETH ते हमारे पास थ्रेग्री अल्कोहल निवे ऐस्ते अलगीनेट हो जाता है किसमें कॉपर में कॉपर 300 या फिर आप रखो कॉपर 300 घीट या फिर 300 स Kollege CS Store 573 Kelvin 300 로 लेकिन अगर हमारे पास थ्री डिग्री अलकोहल बना तो क्या होता है बच्चे यह हट जाएगा और यहां पर डबल बॉंड बन जाएगा तो थ्री डिग्री से बेटा क्या अलकीन बन के त्यार हो जाएगा सो थ्री डिग्री अलकोहल से अलकीन बन चुका है मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों वन डिग्री टू डिग्री थ्री डिग्री कहीं से कहीं तक कोई प्राब्लम तो नहीं है ऐसे आरो थी और इसमें डिफेरेंस भी चमक चुका है अगले क्वेशन में अगले रियजेंट को दिखाता हूं तो सर्ड डीमसो होता है बेटा अगर आपके पास डाई मीथाइल सल्फ ऑक्साइड हो डाइवाट दीमसो डीमसो इस डाइमिताइल सल्फ ऑक्साइड डाइम Mithyl Sulfoxide H double Bond O CH3 CH3 और CH3 DMSO अगर आपके पास Dymethyl Formamide हो वो भी क्या है बेटा आपके पास Polar AOS Pro Tic Solvent तो आप मुझे बता पाओगे कि Sir Polar AOS Solvent यानि के DMF और DMSO उसी तरह HECSAMethyl Phosphoramide हम पीए अब ये हम पीए क्या है यहां दिखेगा फॉस्फोरामाइड में हम पीए क्या हो जाएगा हेक्सामिथाइल फॉस्फोरामाइड हेक्सामिथाइल ग्रूप लग जाएंगे और हेक्सामिथाइल हम पीए बन जाएगा ये सब क्या है सर ये सारे के सारे पोलर solvent देखते ही एसेंटू मार के आजाने एक्जाम में मेरे लल्ला बात समझ में आ रही है कि आप सब लोगों पॉलर एप्रोटिक से एसेंटू मेकनिजम चमक रहा है पूलर एप्रोटिक से एसेंटू मेकनिजम चमकता है आगे बढ़ जाते हैं एफी प्लस बी आर्टू या एफी बी आर्थ्री बेटा ध्यान दीजेगा एफी बी आर्थ्री यह लूई से सिट की तरह काम करेगा यह लूई से सिट की तरह काम करेगा यह लूई से सिट की तरह काम करेंगे करना क्या है सर ब्रोमीनेशन के लिए काम आता है ब्रोमीनेशन क सब क्या generate करेंगे बी आर प्लस जेनरेट करेंगे बी आर प्लस इलेक्ट्रोफाइल जेनरेट होगा और बी आर प्लस इलेक्ट्रोफाइल क्या हो जाएगा आपके पास बी आर प्लस इलेक्ट्रोफाइल जेनरेट हो जाएगा और बी आर प्लस इलेक्ट्रोफाइल क्या होगा सर इलेक्ट्रोफिलिक ब्रोमीनेशन करा देगा ब्रोमीन पर जाके आड करा देगा तो फे प्लस ब्याटू भी चमका नेक्स्ट इस ग्रिगनार्ड रिएजन अब पूरे NCRT में पढ़ने के लिए बेटा कम से कम चार घंटे का लिक्षर लगेगा तो ग्रिगनार्ड होगा लेकिन NCRT में नहीं दिया है उतना NCRT में बड़ी सिंप्लिस्टिक रिएक्शन दी है और उसी सिंप्लिस्टिक से ही कॉश्चन आता है तो हवा पढ़ लेते हुना तो पता ही क्या होता है मैं बताता हूँ आपको कोचिंग्स में चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे अफलाइन हो बड़े-बड़े मास्टर के मैंने देखा है वो इतना बड़े लेवल का पढ़ा देते हैं तो बच्चा को लग तो और यह और इतना हार्ड होता है क्या और आज आता है तुच्चू सा कोच्छन छोटा सा कोच्छन और आपके हाथ माफ हो जाते हैं ऐसा तो हमने किया ही नहीं था तो होदा क्या है रियालीटी यही है पहले आप चार-पांच लाख देके अपना फ्यूचर करियर बरबाद करते थे कोटा में दिल्ली में जाके अब आप तीन-चार हजार में भी वो काम कर पा रहे हो क्योंकि वही वाले लोग वहां आके अब हुआ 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 कॉंटेंट पढ़ा रहे है पढ़ना धाई-सो की तीन-सो की किताब चार माइनस देता है याण की अलकाईल पे वाइनस चार होगा तो देखते रहे हैं क्या क्या रिएक्षन होगा बेटा यहां पए। बेवि को बेस पसंद है इस माइनस को प्लस पसंद है सामने H+, पड़ा है, इसको कहते है, Acid-Base Reaction, सामने H+, आपको दिख रहा होगा, RO-H+, यहां पे भी H+, पड़ा है, तो मिधेन बना देगा, Acid-Base का मतलब, सर यह Minus S को सामने से Plus मिल जा, Acid-Base Reaction हो जाएगा, अब आजाओ, N.A.R. का मतलब है, Nucleophilic Edition Reaction, Nucleophilic Edition, अब क्या होता है, कोई भी Nucleophile Add हो जाएगा, कोई Nucleophile का मतलब, Minus Charge वाले जाके Add हो जाएगे, अब देखो, अगर मैं CH3 MGBR ले लेता हूँ, और इसके Reaction में कराता हूँ, CH3 C Double Bond OH से, तो क्या यहां से, बेटे, CH3 Minus चमका, और इस Min को बेटा, प्लस पे जाके Attack कराएंगे क्या, बिल्कु सही है, इस Minus को जैसे मैं प्लस पे Attack कराऊंगा, देखो क्या होगा, सर यह Double Bond जो है, वो Single Bond में तूट के समझ गया है, सिंगल Bond में तूट चुका है, और यहां पे बेटा, CH3 जो उधर से, गिरिगनार्ड वाला के Add हो गया, तो एक Minus Charge Nucleafile जाके Add हो गया, Nucleafilic Edition, यह O- जो है बच्चे, यह OH में Convert हो जाएगा, मेरे प्यारे दोस्त मुझे लगता है, बात समझ में आ रहा है, Nucleafilic Substitution क्या होता है, Nucleafilic Substitution होता है CH3, C Double Bond OCL में, अगर मैंने CH3 NGBR डाला, तो बच्चे, अगर मैंने CH3 Minus डाला, यह Minus इस Plus को पसंद है, तो बच्चे, इस Minus को Plus पे Attack कराओगे, Double Bond से Single Bond बन चुका होगा, और सर, यहाँ पे देखोगे, यह Nucleafilic आखे Add हो चुका है, और CL बन चुका है, लेकिन, जब जब Living Group होता है, तो कैसे होगा, यह O- माइनस वापस से Double Bond बनाता है, और Living Group लीव कर जाता है, तो बच्चे, यह Living Group लीव कर गया, बोलो चमका, यह Double Bond वापस बन गया, Living Group लीव कर गया, तो मेरे प्यारे दोस्त, यहाँ पे Nucleafilic Substitution होगा, CL हटके Nucleafil लग गया, CL हटके Nucleafil लग गया, अगर Living Group है, तो Nucleafilic Substitution, Living Group नहीं है, तो Nucleafilic Addition, अगर है, तो फिर Acid Base, और Grignard हर जगे, R- के फॉर्म में ही मिलेगा, Grignard हर जगे, R- के फॉर्म में मिलेगा, Grignard हर जगे, R- के फॉर्म में मिलता है, Organometallic हमेशा R- के फॉर्म में मिलते है, अगला रिएजेंट बेट आपके पास है, Lind Lars, हमने यह बहुत अच्छी से पढ़ा है, क्वीनोलीन यहाँ पे एक सॉल्वेंट की तरह काम करता है, बहुत अच्छा, और यहाँ पे सल्फर भी लिखा होता है, सल्फर और कुछ मोलिकूल्स को यह सॉल्वेंट अभी इतना ध्यान रखेंगे, इतना डेफ्ट में नहीं जाना है, चली आईए, क्या होता है कि अगर आपको अलकाइन से, सिस अलकीन बनाना है, तो लिंडलार्स कैटलिस्ट इस्तमाल करेंगे, ठीक ना, लिंडलार्स कैटलिस्ट अप इस्तमाल करेंगे, लिंडलार्स कैटलिस्ट क्या होता है, ही आपके पास लिंडलार्स कैल्सियम कार्बोनेट, ही आपके पास लिंडलार् बच्चो एलकीन हो जाएगा हाँ ये ना बोलना पड़ेगा Lego कुष्षिण आपकी स्क्रीण पर आएगा बच्चो बच्चेंगा बर्च रेटक्षन का मतलब अगर एलकाइन से ट्रान्स एलकीन बनाना होता है तो बच्चेंगी सोडियम लिक्विड आमूनिया लेंगे और सोडियम लिक्विड आमूनिया बच्चे ट्रांस एडैशन करता है ट्रांस इलगीन का फॉर्मिशन का है सोडियू लिक्विड अमूनिया बर्च रिडीक्षिन एच्डूःक्षट् का oxo acid बनाना हो P double bond O बनाना अनिवारे है बचा एक oxygen तो एक OH बना लेगा बचा दो hydrogen तो बच्चे खट से HH बना लेगा अब जब भी atom से directly hydrogen bond बनाता है जब भी atom से directly hydrogen जुड़ा होता है तो इसमें reducing tendency आ गया जब भी atom से directly hydrogen bond बनाना होता है बनाना बनाता होता है तो हर reducing tendency तो सामने वाले में H add कर देता है क्या करता है यहां से सामने वाले में जाके जोड़ जाता है तो ध्यान दीजिए यह क्या रहेगा कभी बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट हो तो एंटू लीव लीव एज लीविंग ग्रूप और हाइड्रोजन जाके जोड़ जाता है एंटू यहां से सामने पढ़ाये था कि सर इटीज राजोई के सिड्ट यह क्या है आपके सामने हाइड्रा जोई के से और यह क्या है मतलब कार्वाक्सली के सिड्ट कर्बोक्सिली चिप चमक रहा है बेंजोई के Jon and H कामतलब तो अगर हैध्रारजुे के सिडह साल्फूरीखिद कार्बोक्सिली के सिड मिले तो आपके सामने उन्यलील यह फिर अमाइटा मोना यह एगर सहा एक्षन कार्बॉक्स रिक इसिड से अमाइन या एनिलीन बनाने का काम आता है अगला श्यमिट रिएक्षन के बाद हम मूव करते हैं यह वाला ध्यान रखेगा यह डिहाइड्रेशन रिक्षन है ओच हटाता है कार्बोकेटैन बनाता है रियरेंज कराता है चाहे सबसे पहले रिमूव करके कार्बोकेटैन बनाओ कार्बोकेटैन बनाने के बाद रियरेंज कर दो-कार्बोकेटैन और एक बार रियरेंज का फॉर्मिशन keer थिपता एक बार आपने रियरेंज किया, एंड एलकीन इस फॉर्मड, तो बेटे, यहां से OH हटेगा, OH हटने के बाद कार्बो केटाइन बनेगा, कार्बो केटाइन बना होगा, उसके बाद अगर पॉसिबिल्टी ए रियरेंज होने की तो बनेगा, और एलकीन बनता है, एलकीन ध्यान दीजिए, सेटेजेफ एलकीन बनता है, सेटेजेफ एलकीन का मतलब हो गया, मूर स्टेबल एलकीन, सेटेजेफ एलकीन का मतलब हो गया, बचे स्टेबल एलकीन इस फॉर्म बोलो हाएना, चलो, तो सर, है कौँ एच तो फोर हीट यहां भी देख लिए जादा तो चाहे वो एच तरी प्योफ फोर हीट हो चाहे वह एच तो फोर हीट हो बनेगा तो कार्बो के टाइन रियरेंज होगा और फाइनली आपके पास एलकीन बनेगा अगले सवाल पर मूव कर जाते हैं नेगे सवाल पर जैसी आप मूव करोगे यह बन गया आपके पास एननोटू है अब ध्यान दीजे एननोटू हच इल बोलो यह फिर आप क्या बोलोगे सको एक्च अनूटू बोलो यह या फिर क्या बोलोगे बिठा एक लाटू यह डाइजोणियूम सॉल्ट बनाता है क्या तो आपके डाई ऑजोनियम सॉल्ट बनाता है अब यहां ध्यान दो अगर अगर ऐट कमीन है तो अगर आउमीन है थ होमेड में घान दीजिएगा लेस टेंपरेचर पर बनता है तेish अगे अगर आप हाइट कर दो तो वो भी नटा फीनॉल बना देगा हाइट फीनॉल बना देगा क्या समझ आया यह वह है वह नॉर्मल को खुछ तो सीधा एलकोहल बना दो लेकिन अगर बेंजीन वाले हैं यानि के अरोमेटिक अमीन है अरोमेटिक अमीन में लेस्ट टेंपरेचर पे तो डाइजॉनियम सॉल्ट हाइट टेंपरेचर पर सीधा फिनॉल हाई टेंपरेचर पर सीधा फिनौल बना देते आए नेट टेंग आगर फिनॉल में अगर फिनॉल में आप वापस टेड़ो बेटा यह एंडलीन है यह एमलीन से फिनॉल और ओछ बन रहा नेकिन अगर फिनॉल में आप एचनो डालोगे तो नाइट्रो एनो एनो जाके जूर जाता है नाइट्रो सिल जाके जूर जाता है और तो पेरा पे क्या मैंने चार रियक्षिन कराई ओपेंचेन वाला सीधा एलकॉल बनाएगा बाइब रिंग वाला पहले डाइजोनियम लो टेंप पर आयोडी केसिड है पर आयोडी केसिड है एक स्ट्रोंग ऑक्षिडाइज इगे जैन्ट है क्या करता है यह द्यान दीजे सर्ड डायोल अगर आपके सामने है इसको तोड़ देगा और इधर भी ओएच और इधर भी ओएच देदेगा इस कार्बन पर दो ओएच हो गया आडर से बीटा एक कार्बन पर दो राइट उधर बना दो ऊधर से भी एक क्रिण पडोऊज आया सरी इधर से बिएलिहाइड बन गया तोड़ता है और नीचे लगाता है डबल बॉन्ड-डबॉनड-बॉनड चमकता है नेक्स्ट कहानी आपके स्क्रीन प्याईगी बीटा एच्टू निकल सब एटियर इंसेंडरिंस रिक्षिन आपने पढ़ा होगा 300 डिग्री सेल्सीएस टेंपरेचर यहां यूज होता है अब क्या क्या यह रिडूस करता है तो सारे कुछ रिडूस कर देता है कि टोन को टू डिग्री अल्कोहल में रिडूस कर देगा अल्दीहा सी को सिंगल बॉन बना दिया इतना तो हमें पता है कि ट्रिपल बॉन को सिंगल बॉन में है इच्टू जोड दिया अच्छा आर सी डिगरी अल्कोहल में बनाया की नहीं बनाया सर अगर यह कीटोन है आर सीडबल बॉन्ड वह आर है तो बच्चे यह टू डिगरी अल्कोहल में बनाया की नहीं बनाया मजईदार वे में हम आगे बरते हैं अगले सवाल के तरफ क्या जाएगा एच्टू पीडी बी आसो फोर यह आपके पास बेटा क्या है एच्टू पीडी बी आसो फोर रोजनमंड रिडक्शन एच्टू Co4 यह हो जाएगा रोजणमेंड रेक्शन अब रोजणमेंड क्या करता है आर को longer इसको錢 उसको बदल देता है इंप Пом Si चाहे एलिफैटिक हो चाहे रोमेटिक हो बेटब सील हटाके ओच लगा असील हटाके एच लगा देगा रिडक्शन है एच जूट जाएगा सील हटके एच जूट जाएगा तो आपके पास रोजनमंड रिडक्शन है रोज का मतलब होता है कहां यह फूल है फूल कहां होता है बाग में मतलब मलबाग में बाग का मतलब क्या होगा आपके पास रोजन्मंड। और रोजन्मंड में बाग भाग का मतलब So4 इस्तिमाल होता है। एच्टुपीडीब combination की तरफ मैं आपको दिखा हूँ जोन्स Children Importantry एंशियूर्टी का रेजनट क्या होता है। qr3 अगर नॉर्मली रहता था तो पार्षियल था यौर दिब्ली हाइड की टोन जोंस रिजर श्लेक्टिवली πचल मुवभ करें अगर तो लूब और ऑकषिधाज्इन्ट है बेटा strong oxidizing agent क्या करेगा सबको acid में convert कर देगा लेकिन 2 degree को तो ketone में ही करमन करेगा strong oxidizing agent 1 degree alcohol को सीधा-सीधा acid में बना देगा अगर 2 degree alcohol है तो सर वो acid तो नहीं ketone बना ketone का further oxidation नहीं होता है है ना 1 degree alcohol aldehyde बनता है और aldehyde का further oxidation बेटा acid में convert हो जाता है 2 degree वाला सीधा ketone बनाता है अगले question पे अगर मैं move करूं तो बेटा क्या बन जाएगा MnO2 ध्यान देजिए MnO2 भी बड़ी simplistic reaction है क्या होता है ये भी oxidize करता है MnO2 लेकिन केवल और केवल CH2OH ऐलकोहल को 1 degree alcohol को बच्चे aldehyde में convert कर देगा similarly बेटा benzylic alcohol को oxidize कर देगा benzyldehyde में तो क्या करता है या तो allylic हो या तो benzylic OH हो सबको ये कार्बोनिल CHO में convert कर देता है benzylic का मतलब benzeen से लगे carbon से OH लगा है this is benzylic allylic का मतलब c double bond O से लगे carbon से OH लगा है this is allylic तो ये allylic है ये benzylic है दोनों के दोनों oxidize होके beta aldehyde बना लेते हैं MnO2 से MnO2 से कौन oxidize होगा तो allylic और benzylic ही अगला next पढ़ोगे NaHCO3 इसका reaction VVIP कर लीजिए आ जाएगा इसमें क्या होता है कि सर ये जो carboxylic acid है carboxylic acid इसको ये क्या करता है sir H plus हटाता है क्या होता है RC double bond OH है जो है वो RC double bond O O minus में हो जाता है ठीक है न क्यों क्यों क्योंकि सर ये basic nature tendency का है sodium metallic metallic bicarbonate है basic होगा अब base जो है वो acidic hydrogen को चुरा लिए बहुत अच्छा असर RC double O minus बना लिए और CO2 आपका release होता है लेकिन CO2 किसका ये वाला CO2 release होता है इसलिए NaH के साथ जो carbon है वो CO2 में release होता है ये ही पूछा जाता है NaH के साथ जो carbon है वही यहाँ पे CO2 में release होता है NaH के साथ जो carbon है वही बच्चे यहाँ पे CO2 में release होता है अगले पे move करते हुए next reagent बच्चे यहाँ पे move कर जाते है NaOH बहुत simple है बच्चे NaOH aqueous कैसे होगा अब NaOH क्या होता है RX से ROH में convert कर लेते है Alkyl Helide से RX से ROH में convert हो गया Similarly आप देखेंगे Aster में अगर आपने NaOH डाला है तो अगेन यह क्या होगा Carboxly Acid में बन जाएगा यह वाला Hydrolysis of Aster आपके सिलिबस में नहीं आप इसको काट सकते है next अगर आपके पास Aldehyde है तो Aldehyde further beta cannyzaro reaction देखो अगर आपके पास HCHO है और कौंग के NaOH आपने डाला तो क्या होगा Sir एक बार oxidize होके HCWO-Na plus बन जाएगा एक बार reduce होके CH2OH में convert हो जाएगा एक बार reduce होके CH2OH में convert हो जाएगा In fact आप काम करो CH3OH कर दो समझे Similar condition में अगर आपके पास aldehyde है CH3C double bond OH और इसमें आप NaOH डालते हो अगर आप dilute NaOH डालोगे तो बेटा ऐसा कारबोनिल जिसके पास alpha H है तो यह क्या करेगा आपके पास aldol reaction देदेगा aldol का मतलब है कि सर alpha beta unsaturated कारबोनिल बना देता है alpha beta unsaturated aldehyde slash ketone alpha beta unsaturated aldehyde slash ketone बनाता है अगले all important organic के बाद हम मूव कर जाते हैं कहां पे सर एन ए ओ और एन वार इस ट्रॉंग बेस एन ओर क्या है सर यह के स्ट्रॉंग बेस है ओर माइनस ठीक है ए इस ट्रॉंग बेस है यह ओर माइनस तो क्या होगा ध्यान दीजेगा अगें यहां से ह और एक्स रिमूव होके अलकीन बन गया जैसे एलकोहलिक के वेच स्ट्रॉंग बेस है वैसे ही एन ओर यह एक एलकोहलिक के वेची है यह क्या हो गया बच्चे आपके पास अगले रिएजन पर मूव करते हैं यह क्या आपके सामने दिख रहा है अगर यह की टोन से अगर इसके पास मिथाइल की टोन हुआ तो मिथाइल वाला पार्ट सी एच स्थरी बना लेता है मिथाइल वाला पार्ट हैलो फॉर्म यानि की सी एच स्थरी बना लेगा और अगर एक्स आयोडीन है तो सी एच स्थरी आयोडो फॉर्म और आयोडो फॉर्म जो है बच्चों वह यह लोक अलरका है अगर मिथाइल और कीटों है एने वेच प्लस एक्स टू वियाटव नवेच प्लस एच वेच ब्याटव प्लस के वेच अगला ये क्या बन जाएगा अमाईड अगर अमाईड में आपने क्या किया है BR2 प्लस के ओच BR2 प्लस नेवच दिया है तो क्या होता है ये CO2 यहां से रिमूव हो जाता है ये CO2 निकल के बिटा अमीन मन जाता है होफ्मेन ब्रोमामाईड डिगरेडेशन BR2 नेवच ब्लस के ओच सर ये हैलो फॉर्म रिएक्शन देगा ये होफ्मेन ब्रोमाईड डिगरेडेशन देगा अगले कॉश्चन पर मूव करें क्या हो जाएगा बेटा नेवच सीओ क्या आपको दिख रहे है सर ये सोडा लाइम डी कार्बॉक्सिलेशन ये सोडा लाइम डी कार्बॉक्सिलेशन है सर ये सीओ टू रिमूव करता है स्टेप डाउन रिएक्शन है क्या होगा सिर्या से सीदा सीओ टू अटा दो सीओ टू अटाने के बाद आलकेन बन जाएगा एक कार्बन कम का प्रोड़क्ट बनेगा स्टेप डाउन रिएक्शन बच्चे बोलते हैं अगले कुश्चन पर मूव करते हुए बेटा MnO300 MnO2 वो बेंजाइलिक और एलाइलिक कोक्सिराइज करता है MnO क्या करता है CO2 और वाटर को रिमूव करता है कार्बॉक्सिली कैसिर में MnO2 is different MnO is different MnO में क्या हो गया बेटा दो मोल आपने क्या लिया है कार्बॉक्सिली कैसिर दो मोल आपने क्या ले लिया है कार्बॉक्सिली कैसिर तो आपको क्या करना है सर वाटर भी रिमूव हो रहा है और CO2 भी रिमूव हो रहा है सर वाटर बी रिमूव हुआ, CO2 बी रिमूव हुआ, बचा क्या, CH3, CW, CS3, बचा क्या मेटा, CS3, CW, CS3 बन गया, और क्या क्या रिमूव हो गया, H2O और CO2, MNO का आपने स्ट्रक्चर देख लिया, NBS, N-Bromosuccinamide, N-Bromosuccinamide, यह क्या करता है, एलाइलिक और बेंजाइलिक पोजिशन पर बी र लगाता है, N-Bromosuccinamide क्या बनाता है, एलाइलिक एंड बेंजाइलिक पोजिशन पर बी र, एलाइलिक एंड बेंजाइलिक पोजिशन पर बी र अटैच कर देता है, बिया अटेच converted in being a mask एकारता है एलाइलक अदेखो फ्री रेंडिकल जहां स्टेबल होगा वहाँ पर दीयाल लगजागा अलाल यौल कम अलब डबल बॉंड के जस्ट बगलवाला वेल में जाइब अला Ils तो सीधा अगर बेंजीन है तो लो टेंपरेचर पेटा सीधा सीधा फिनॉल बना देता है फिनॉल में अगले रिएजन पर मूव करेंगे एन अगर पैराफीन में नहीं लेते हो ध्यान दीजे यह आई इसो में रियक्षन है सर नॉन टर्मिनल को टर्मिनल एलकाइन बनाता है इसका काम यह है एन एन एच्टू पैराफिन रटना पड़ेगा सर एलकाइन की पोजिशन सिफ्ट कर रहा है वन ब्यूटाइन बन रहा है अगले उस पर मूव करेंगे तो सर क्या हो जाएगा सोडियम सर एन ए और एथेनॉल सोडियम एथेनॉल याद करो सोडियम एसेड सोडियम बेस दोनों ही एच्टू गैस देते हैं एच्टू जहां एड होता है वहां रेडक्शन होता है तो ध्यान दीजेगा यह सब को रेड्यूस कर देता है एकसेप डबल और ट्रिपल बॉंड इट रेड्यूसेज आल यानि कि एस्टर हो यानि कि आर सी ओ सी एल हो यह सब को रेड्यूस करके अलकोहल ले आएगा लेकिन क्या करता है डबल ट्रिपल बॉंड को रेड्यूस नहीं कर पाता है बुवल्ट ब्लैंक रिड़क्शन बोलते हैं बुवल्ट ब्लैंक रिड़क्शन ठीक है, NETOH, NCRT में exemplar में question है, अगला उस पे move करते हैं, Clemenson और Ulf Kisner, Clemenson acidic medium में, Clemenson का, देखो, Clemenson का जंग होगा, जिसमें HCL attack होगा, तो जितने भी aldehyde है, ketone है, सारे के सारे, oxygen हट जाएंगे, और hydrogen जुड जाएंगे, oxygen हटेगा यहां से, और 2 hydrogen जुड जाएगा, alkane मन जाएगा, यह acidic medium में reduction हो रहा है, अगर इसी को मैं basic medium में कराऊं, तो Ulf Kisner हो जाता है, hydrazine and OH-, यहां भी जितने भी aldehyde ketone है, उन सब से बेटा, alkane बन जाएगा, oxygen remove करके, hydrogen add हो जाएगा, Ulf Kisner reduction, अगला, जैसे यह हुआ है, बेटा, ozonolysis है, ozonolysis क्या होता है, दो तरह कि एक reductive ozonolysis है, o3 zinc water, एक oxidative ozonolysis है, o3 water, बिलकु सही है, अब, o3, इसमें क्या होता है, जितने भी double bond है, सब को तोड़के C double bond O, और C double bond O, में बनाने रहे, और इधर इधर अपना bonding होगा, बस, लेकिन, एस सेम होगा C double bond हो, इसमें भी C double bond हो, इसमें भी, लेकिन क्या हो वो सब acid में convert हो जाते हैं oxidative में oxidative में further oxidation होता है और all aldehyder converted to acids next यह हो जागा PCC again PCC is also mild oxidizing agent PCC क्या है बच्चे mild oxidizing agent है और mild oxidizing agent वही 1 degree aldehyde 2 degree coquitone और 3 degree reaction नहीं करता अगला red phosphorus BR2 बेटा यह क्या है HVZ reaction red phosphorus जहां भी आ जाता है HVZ reaction है और HVZ क्या करता है alpha H हटा के CL या BR लगा देता है है ना red phosphorus plus CL2 red phosphorus plus BR2 यह आपके पास HVZ reaction करा देगा alpha H carboxylic acid से जुड़ा हुआ carbon alpha carbon इसका hydrogen हटा देगा और उस पर BR लगा देगा जितने alpha H है उतने बार BR लग जाएगा उतनी बार HVZ हो जाएगा अगला सवाल ठीक है red phosphorus HI कहानी वही है red phosphorus HI क्या करता है यह reducing agent है लाल पडोसी ने हाई बोला लाल पडोसी red phosphorus हाई बोला तो अब शरम के मारे reduce हो गए जितने भी अल्कोहल एस्टर अल्डिहाइड की टोन कार्बॉक्स लिक एसिड सब को reduce करके अलकेन बना देगा कोई भी oxygen और हैलोजन containing compound है सब को reduce करके अलकेन बनाता है लाल पडोसी ने हाई बोला red phosphorus हाई तो बच्चे अगर आपके पास यह बेर वीजिलर आपके पास नहीं है लेकिन बेर वीजिलर अगर आया तो क्या करना है ध्यान दीजिए अगर आपके सामने mcpba लिखाओ मेटा क्लोरो पर बेंजोइक एसिड क्या होगा mcpba लिखाओ तो सिधा सिधा कीटोन से ester बनाता है बस यहां ध्यान रखना होगा यह ncrt में mcpba का कुश्चन है और दोतीय लाइन में पूरा mcpba खतम कर दिया है सेम जितने भी कीटोन होंगे उनको ester में convert कर देगा कीटोन होंगे बेटा उनको ester में convert को दवा mcpba मेटा क्लोरो पर बेंजोइक एसिड इसको क्या बोला जाता है बेर विजिलर oxidation oxygen add कर रहें oxygen oxidation एंब विजिलर oxidation अगला फ्रिडल क्राफ्ट एलकाइलेशन यह नहीं बताएं तो ज्यादा अच्छा रहेगा rcl and hydra cl3 r plus carbogen बनता है rearrange होता है finally जाके लग जाता है rcocl rco plus बनता है फ्रिडल क्राफ्ट एलका एसाइलेशन है rco plus बिना rearrangement के जाके जुड़ जाता है next is आपके सामने बन गया है कौन के स्टू सफूर esterification आपको बहुत डिटेल में बताए है कि अगर आपके पास कोई alcohol है और उसके reaction आप करा रहे हो acid से तो acid का आर सी ओ आता है और alcohol का ओ आ रहाता है तो acid का ये वाला पार्ट alcohol का ये वाला पार्ट acid plus alcohol will be ester similarly and hydride plus alcohol will be ester similarly rcocl plus alcohol will be ester ठीक है ना या तो acid प्लस alcohol ये भी एस्टर देगा आपके पास एन्हाइड्राइड प्लस alcohol ये भी बच्च एस्टर देगा या फिर आपके पास RCOCL प्लस एस्टर ये भी एस्टर देगा एसिट से ये वाला पार्ट चुराना है एन हाइड्राइड से ये वाला पार्ट चुराना है आर सी यो सील से ये वाला पार्ट चुराना है जो और वाला पार्ट है वो एलकोहल का होगा जो और वाला पार्ट है एस्टर का वो एलकोहल का हो जाता है चलिए अगले कुश्चन reduction बोलते हैं स्टीफण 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 स्ट्रेडग्शन इसको बोलते हैं अगर आर सी ट्रीपल बॉंड ौक एन को अगर आर रसी ट्रीपल बॉंड एन को हमने रिड्स किया आर सी ट्रीपल बॉंड nd तो सबसे पहले SNCL2 प्लस H2, H2, HCL, SNCL2 और HCL देल दो, तो यह क्या बनेगा, R-Ceable Bond, R-Ceable Bond H और NH बन जाएगा, हमने क्या किया हाइड्रोलिसिस, हमने हाइड्रोलिसिस किया है, तो R-Ceable Bond OH और प्लस NH3 बन जाएगा, इस वाले पार्ट से R-Ceable Bond OH और इस वाले पार्ट से बेटा NH3 मेरे हिसाब से LDH plus ammonia clear है क्या, R-Ceable Bond OH और उस साइड से ammonia बन गया, अगले सवाल पर मूव कर जाते हैं, इस इस दा नेक्स्ट पार्ट, आजागा SN plus HCL, अगें, मेटल प्लस एचिड, बेटा HCL, H2, ऐस इवाल्व करता है, तो नाइट्रो को एनिलीन बना देगा, C-Triple Bond N को CH2 NH2, हाइड्रोजन जोड़ना इसका काम है, ठीक ना, R-Ceable Bond N है, तो बेटा, ट्रीपल Bond है ना, तो तीन, आपको दो हाइड, डबल बॉर्ण हटाना पड़ेगा, तो दो हाइड्रोजन जोड़ दो, इस लिए RCH2, और इधर भी दो हाइड्रोजन जोड़ दो, NH2, तो तो CO2 यहां से हट जाएगा, यहां से कार्वॉक्सी के सिर से आर एक समय जाएगा, AGX बन जाएगा, CO2 रेलीज जाएगा, इस हंस राइकर रियक्षन, सियो टू रिलीज हो जाएगा और एग्स बन जाएगा हांस डैकर रिक्षन ब्याटू सीसियल फूर और सील टू सीसियल फूर अगर मौश्य है तो बेटा ओट जुड़ेगा सील हटाके ओच लगाना है मौश्टेजी टू ओचल लगाना है और चटा के बच्चे क्या लग जाएगा सील लग जाएगा मुझे लगता है यहां तक क्लियर हो गया अगले सवाल पर मूव कर जाए अगले उस पर टॉलेंस रिजेंट टॉलेंस रिजेंट क्या करता है आई यह मैं आपको बताता हूं देखो टॉलेंस रिजेंट बेटा टर और मी के इसिट भी टॉलेंस टेस्ट देता है अब याद रखना पड़ेगा किसके किसके साथ पॉजिट्यू टॉलेंस टेस्ट आ रहा है अब टॉलेंस रिजेट के लिए याद करो यहीं तो लिखा था अम्मोनिकल सिल्वर नाइट्रेट यहां फिर एनेच फोर औच प्लस या फिर एने फॉर ओएज प्लस एजी इनुटरी या अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट या फिर एजी निस त्री होल ट्वाइस प्लस बहुत बढ़िया जैसे हुआ तो ध्यान दीजिए ट्रिपल बॉंड हो या एल्डी हाइड हो या फॉर्मी कैसिड हो या अलफा हाइड्रो कैसे मतलब हो इचा तो खेसी पławn पहल पीश देगा अलफा हीज़ नेक्स थायए तब फटैनोई कैसे या फिर फॉर्मी कैसी आल्डीहाइड धिटा हाँ त्यहाँ मैंट्रीफिपल चोईस बना के लिए अलास्ट मिलिवेली सालूशन त्रमीनाइड है तरबकिषा यह प्लस तो जो है और क्या हो जाएगा रेड ब्राउन पीपेटी किसके साथ केवल और केवल चो के साथ बेंजीन वाले फैलिंग नहीं देंगे नेक्स्ट जैसी हमने किया अगला देख लोगे बैनेडिक्स सॉलुशन अगें बैनेडिक्ट में भी बेटा सी उ प्लस वन है और ब्रिक रेडिया रेड है बैनेडिक्ट में भी रेड पीपीटी बनता है और कोई नहीं डाल दो पूछना नहीं है स्मार्ट वाक करिए विटा कलर पूछता है टेस्ट से क्या पूछेगा कलर यह थोड़ी पूछेगा दसे मिल लिया कि यहां से सोचोंगे तो आ जाएगा गदा मज़ूरी से नहीं होता नेक्स्ट आईएगा बैनेडिक्ट सॉलूशन तो चाहे फैलिंग हो वह भी ऑक्सिडाइज करके इसीड मनाता है टॉलिन फैलिंग बैनेडिक्ट सब के सब क्या करते हैं ऑक्सिडाइजिंग एजेंट से नेक्स्ट आपके पास आता है टू-4 डीनपी जो है यह औरेंज पीटी देता है टू-4 डीनपी यह रहा बटा टू-4 फोर पे डाइफिनाईल हाइडराजन टू-4 डीनपी का मतलब है टू-4 डाइफिनाईल हाइडराजन अब या तो वो कीटोन हूँ या तो वो अल्डिहाइड हो सीडवल बॉंड ओहना है कार्बोनिल ग्रूप को यह डिटेक्ट करता है टू-4 डीनपी जितने भी कार्बोन सबको अटैक करा देगा नेक्स्ट बेंजीन सल्फोनिल क्लॉराइड बेंजीन के बाद एसो टू सील बेंजीन के बाद एस डबल बॉंडो डबल बॉंडो सील बेंजीन सल्फोनिल क्लॉराइड क्या होगा आपके पास बेंजीन सल्फोनिल क्लॉराइड में देखो क्या है अक्क रहां से एक बार यह सीय निकलेगा और आपके पास अuzahlebanioica लिज्बल चौल बेंजीन के साथ बूइंग जो होता है वह बेंजीन अलफुनिल निया है तो यह नहीं है जो बिदुड़ीज़ इं आपके हपके पास बंजीन सल्फ़ोनिल क्ल्रेड क्या है आपके पास बैंजीन सफुनिल क्ल्राइद इस हिंसबर्ग रीजन्ट इसम्सबर्गर टेस्ट अबolenे कंभे मस्टर्ड टेस्ट भी पढते हैं क्या वो इंसी आठी में नहीं क्या आएगा नहीं समार्ठ वर्क अगेन बेटा मैं आपको बताता हूँ यह टिस्टिंग को आपके सलबस में नहीं है एडाट सिट एने चैसो 3 क्या करता है कार्बोनिल गुरुब को डिटेक्ट करता है एक तब तो उसको नौन कार्बोनिल मना आएगा दूसरा प्रोटेक्शन ऑफ करता है तो कार्बोन वाले अगले उस पे मूव करते हैं वी 205 लास्ट अगर बेंजीन में हाई टेंपरेचर यानि की 500 डिगरी सेल्सियस करोगे तो आपके सामने मैलीक एन्हेड राइड बनेगा पूछा हुआ सवाल है बेंजीन में हाई टेंपरेचर 500 पे मैलीक एन्हेड राइड लेकिन वहीं 300 पे फिनॉल बना लेगा बेंजीन में वी टूओफाई 500 पे मैलीक एन्हेड राइड बनाता है 300 पे फिनॉल बना लेता है वी टूओफाई तैंक यू दास अल सबतर रिएजेंट्स आपके फिनिश होगा है यहां पे आपके कितने रिएजेंट्स फिनिश होगा बच्चे 70 ठीक है आप इस PDF को टेलीग्राम से ले लीजे और उसको देखिए मैंने बहुत कम टाइम में 70 रिजेंट्स आपके दिमाग के सामने से एक बार ओवरलाप कराया है ठीक है मैं बार बार बोलता हूं बच्छे कि आप बहुत बड़े-बड़े टीचर से पढ़ते हैं आप बह नहीं है क्यों ऐसा हुआ क्योंकि आपको पढ़ना तक पढ़ा ही नहीं मुझे अगर खिचटी बनानी है तो और नमक डालगे तो आहिस आपका नमखीन लगेगा से नीट का सिल्वेस पढ़ोगे तो सेलेक्शन होगा नीट को छोड़के बाकि कुछ भी पढ़ते रहो नहीं होगा मैजॉरीटी लोगों के साथ यही होता है गुम्रा होते हो बहुत बड़ी-बड़ी हो अला दस मिलियन व्यूज एक मिलियन व्यूज चार मिलियन व्यूज और देखते हैं कि भाई उसमें पता नहीं यूंटियाटी से लावाँ और क्या-क्या पढ़ा दिया गया लेकिन उससे सेलेक्शन नहीं होगा सेलेक्शन होगा इंस्याटी पढ़ने से बच्छो बहुत बेसिक पढ़ने से शाहिन मेरे पढ़ने से लगता होगा रही है तो बहुत सिंपल आपने पढ़ा दिया क्या एक्जाम में है इस इनफ बेटा यह से सेलेक्शन होता है इनफ का पता नहीं ठीक है थैंक यू सो मच यार मिलते हैं आपसे बाबाए